आज मैं Suzuki Burgman Street 125 के साथ मेरा ढाई साल का experience आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। ये ढाई साल का जो user experience मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ, ये एक जनरल यूज़र के तौर पे जो मैंने इसके साथ experience किया उसी के बारे में हम बात करेंगे। एक जनरल यूज़र जो होता है उसके लिए नंबर गेम कोई मायने नहीं रखती है, कितना पावर प्रोड्यूस करता है, कितना टॉर्क है, क्या है, कितना पावर है, कितनी ज़ोर से भगता है, ये सब बहुत ज़्यादा मायने नहीं रखती है, खास करके स्कूटर के लिए। स्कूटर एक जनरल यूज़र जब ख़रीदता है उसके दिमाग में एक ही चीज़ रहता है कि यूज़ेबिलिटी, कंफर्ट। तो उसी के हिसाब से मैं आज बात करने जा रहा हूँ। मैं आज ये ढाई साल यूज़ करने के बाद एज ए जनरल यूज़र मेरा जो कुछ experience हुआ है मेरे Suzuki Burgman Street 125 के साथ, वही मैं आज आपके साथ शेयर करूँगा। ढाई साल पहले जब मैं ये स्कूटर ख़रीदने जा रहा था तब बाज़ार में ये नया नया आया था, बहुत ही एकदम फ्रेश एक स्कूटर था Suzuki Burgman Street 125। तब बाज़ार में जो एकदम हॉट केक था वो था होंडा एक्टिवा और होंडा के ग्राजिया तब नया नया आया था और टीवीएस का एनटॉर्क भी तब बहुत ही लोगों को पसंद आता था और टीवीएस का जुपिटर भी बाज़ार में तब बहुत ही पॉपुलर था। पर मुझे चाहिए था कुछ हटके, क्योंकि मैं इन सभी स्कूटर्स का टेस्ट राइड ले चुका था। पर उसके बाद जब मैं Suzuki Burgman Street का टेस्ट राइड लिया तब मैं देखा कि बहुत ज़्यादा फ़र्क है Suzuki Burgman Street 125 के साथ बाकी जो स्कूटर्स अवेलेबल है उन सब में। वो बेसिक चीज़ है कंफर्ट। मेरा जो स्कूटर है ये BS4 का स्कूटर है। मेरा ये Suzuki Burgman Street 125 जो है ये 2018 के नवंबर में लिया हुआ था। तो जब मैं ये BS4 Suzuki Burgman Street 125 खरीदने गया तो जो बहुत क्रिटिक्स है, जो जानकार, बहुत ज़्यादा सो कॉल्ड जानकार लोग हैं, उन उनके हिसाब से ये स्कूटर कुछ खास नहीं था, आ, बहुत ही एक्सपेंसिव था और Suzuki खामखा इसका इतना ज़्यादा प्राइस ले रहा है। टीवीएस इसके मुकाबले टीवीएस एनटॉर्क बहुत बेहतरीन स्कूटर है, एक्टिवा बहुत बेहतरीन स्कूटर है, ग्राजिया बहुत बेहतरीन स्कूटर है, जुपिटर बहुत बेहतरीन स्कूटर है, ये सब लोग मुझे बोल रहे थे। पर मैंने जब टेस्ट राइड लिया, मैंने जब एकदम सब कुछ आमने सामने देखा, साइड बाय साइड सब कुछ का जब मैंने परीक्षण किया, निरीक्षण किया, तब मुझे पता चला कि लोग जो कुछ भी कहें आज, ये स्कूटर बेहतरीन स्कूटर है और ये आने वाले दिनों में बहुत ही एक हिट स्कूटर होने वाला है, अगर इसमें कुछ बहुत बड़ी खराबी ना निकले तो। और मेरे पहले से ही ये स्कूटर बहुत ही पसंद था क्योंकि मुझे लुक्स के ऊपर बहुत ज़्यादा ध्यान जाता है और कंफर्ट तो ए वन मुझे लगा तब, क्योंकि रेस्ट ऑफ द स्कूटर्स जो था उससे इसका कंफर्ट बहुत बेहतरीन था। अगर 100 में से मैं बोलूँ, इसका कंफर्ट लेवल था 90 और और जो स्कूटर्स मिल रहा था उनका कंफर्ट लेवल था around forty to fifty max to max. तो उसी के चलते मैंने ये जो Suzuki Burgman Street 125 है इसको बुक किया। मैंने जब बुक किया था, मैं वो ग्रे कलर का बुक किया था, पर वो आया नहीं, ये स्पार्कल ब्लैक आया तो मैंने स्पार्कल ब्लैक ही खरीद लिया। तो एज ए यूज़र ये स्कूटर खरीदने के बाद मुझे जो कुछ भी महसूस हुआ, मैं एक एक करके पिछले ढाई सालों में सारा वीडियो बनाता गया और सारा कुछ आपके साथ शेयर करता गया। मेरे चैनल में इस स्कूटर के रिगार्डिंग, मतलब कि इस Suzuki Burgman Street 125 के रिगार्डिंग जितना कुछ डिटेल्ड वीडियो है, ये और किसी भी चैनल में इतना डिटेल में वीडियो आपको नहीं मिलेगा, ये मैं शर्त लगा के कह सकता हूँ। इस स्कूटर के ऊपर जो कुछ भी जानना है, छोटी से लेके छोटी चीज़, बड़ी से लेके बड़ी चीज़, कुछ भी आपको चाहिए होगा इस स्कूटर के बारे में, अगर कोई मेरे चैनल में आके इस स्कूटर का वीडियोस देख ले, उनको और कुछ भी जानने के लिए बाकी नहीं रहेगा। ये स्कूटर जो है ये फर्स्ट लॉट का स्कूटर है और आप जानते ही हैं कि फर्स्ट लॉट का जो व्हीकल्स आता है उसमें कुछ ना कुछ तो खामियां होती है, हर एक कंपनी का होता है। तो इसमें भी थोड़ा बहुत कुछ खामियां थी जो मैंने बाद में रेक्टिफाई कर लिया, और वो जो खामियां है वो मैं बहुत ज़्यादा इनके बारे में सजग हूँ बोल के ही मेरे नज़र में आया, नहीं तो ये जनरल यूज़र्स के नज़र में नहीं आता है। जैसे कि मेरा फर्स्ट जो चीज़ नज़र में आया वो है इसका स्पीड 7 के एम पी एच से लेके 11 के एम पी एच तक का एक माइल्ड सा झटका। जब मैं धीरे से थ्रॉटल घुमा के स्पीड उठाने की कोशिश करता था तो एक धीरे से झटका लगता था उसमें। तो ये बहुत दिन स्टडी करने के बाद, देखने के बाद मैंने इसका क्लच सिस्टम को ओपन किया, क्लच शूज़ को मैंने क्लीन किया, और जब मैं आ, इनका वेरिएटर असेंबली को ओपन किया तब मैंने देखा कि वेरिएटर्स जो है वो कुछ कुछ ख़राब हो चुका है। वेरिएटर्स की जो गोली होती है वो गोलियां कुछ कुछ ख़राब हो चुका है। तो मैं सर्विस सेंटर में गया और वहाँ से ओरिजिनल जो स्पेयर पार्ट्स है वो सब लेके आ गया और वो चेंज कर दिया। अभी यहाँ पे एक ट्विस्ट है, B S four Suzuki Burgman Street 125 का जो पिकअप है उसके मुकाबले B S six Suzuki Burgman Street 125 का पिकअप बहुत ही ज़्यादा है। इसके पीछे कारण है, इसके पीछे कारण है वेरिएटर की जो गोली है ना, उन गोलियों का वज़न, वेट। वेरिएटर असेंबली में जो सिक्स रोलर्स यूज़ होता है वो बी एस फोर में जो यूज़ होता था उसका वज़न थोड़ा सा ज़्यादा था और बी एस सिक्स में जो यूज़ होता है उसका वज़न थोड़ा सा कम कर दिया गया। इसके चलते क्या हुआ कि अब थोड़ा सा थ्रॉटल घुमाते ही वो रोलर्स जो है वो अपना काम शुरू कर देता था और स्पीड बहुत ज़्यादा बढ़ जाता था। तो इसी के लिए बी एस फोर के मुकाबले बी एस सिक्स में पिकअप बहुत बढ़ गया। तो ये मैंने जब आ, रोलर चेंज किया तब मैंने इसे नोटिस किया। तो उसके बाद मैं इसका जो कुछ छोटा-मोटा काम है वो मैं खुद से करता गया। मेरे मन में इस स्कूटर को लेके जो बहुत ज़्यादा शंका था वो है कि इसका बॉडी, इसका पूरा प्लास्टिक का बॉडी है, प्लास्टिक नहीं ये फाइबर होता है, जो कुछ भी है एक कंपोजिट मटेरियल का बॉडी होता है। तो मेरा जो चिंता हमेशा लगा रहता था कि अगर ये कहीं पे ठुक जाए, गिर जाए, घिस जाए तो क्या होगा। इसका एक सोल्यूशन था कि चारों तरफ एक हम आ, वो राउंड कवर लगाए, जो राउंड मेटल का जो बेड होता है वो लगाए, पर उससे इसका लुक ख़त्म हो जाता और वो खास कुछ प्रोटेक्शन भी नहीं देता है। अगर मान लीजिए कि आपका व्हीकल कहीं पे गिर जाए, पर वो जो आ, मेटल का प्रोटेक्शन हम लगाते हैं वो आपके स्कूटर का बहुत ज़्यादा नुकसान कर सकता है, वो पोस्ट को तोड़ सकता है, उखड़ सकता है। इससे आपका स्कूटर का जो जंक्शंस है, जॉइंट्स है, उसके ऊपर ज़्यादा जोर पड़ सकता है। तो इसलिए उसे मैं आज तक अवॉइड करता रहा, उसे मैंने कभी नहीं लगवाया। इसका जो पेंट क्वालिटी है इससे मैं कुछ खास खुश नहीं हूँ क्योंकि ये बहुत ही स्क्रैच प्रोन है और इसका ओवरऑल बिल्ड क्वालिटी जो है ये बहुत ही बेहतरीन लगा मुझे इन ढाई सालों में। और इनका जो रियर सस्पेंशन है ये बी एस फोर में बहुत ही हार्ड था सिंगल राइडर के लिए। पिलियन को बिठाएंगे तो सब कुछ बिल्कुल ठीक ठाक हो जाता था, बैलेंस्ड हो जाता था। पर बी एस सिक्स में जब ये स्कूटर आया तब उसका जो रियर सस्पेंशन है उसे भी ठीक कर दिया गया। तो और बचा इसका इंजन का स्मूथनेस, राइडिंग कंफर्ट। अभी ये 2021 तक आते आते बाज़ार में ये बहुत ही पॉपुलैरिटी गेन कर लिया क्योंकि सच में ये स्कूटर एक जेम है। इसका जो राइडिंग क्वालिटी है, जो राइडिंग कंफर्ट है, इसका जो लुक है, इसका जो प्रेजेंस है, ये अनमैच्ड है। ये कोई भी दूसरे कंपनी का जो अवेलेबल स्कूटर है उससे बेहतरीन है।
खास करके इसका इंजन, इसका स्मूथनेस, इसका riding quality and riding comfort और इसका हेड सेक्शन फिक्स्ड है, इसलिए ये देखने में बहुत चंकी लगता है, बहुत बड़ा लगता है, पर ये स्कूटर असल में इतना बड़ा, इतना चंकी नहीं है। पर ये स्कूटर थोड़ा सा हैवी है, जो एक्टिवा चलाते हैं या जो एंटॉर्क चलाते हैं उनके लिए ये थोड़ा सा हैवी लग सकता है। पर ये स्कूटर जो है ये बहुत ही बैलेंस्ड स्कूटर है, इसमें बैलेंस की कोई प्रॉब्लम नहीं है, इसका स्टेबिलिटी का कोई इशू नहीं है, हाई स्पीड में इसका बैलेंस, हाई स्पीड में इसका स्टेबिलिटी में कोई भी इशू नहीं है। बहुत ही आ, एकदम रोड को पकड़ के चलती है स्कूटर हाई स्पीड में। मेरे चैनल में बहुत सारे वीडियोस में मैंने इसे हाई स्पीड में भगा के वीडियो बनाया, उन वीडियोस को आप ज़रूर मेरे चैनल में सर्च करके देख सकते हैं। तो हाई स्पीड में मुझे कभी भी नहीं लगा कि ये आउट ऑफ कंट्रोल हो रहा है या बैलेंस खो रहा है, ऐसा कुछ नहीं। और हाई स्पीड से जब आप इसे ब्रेकिंग करते हैं ना, ब्रेक लगाते हैं ना, तभी भी इसमें कोई भी इंस्टेबिलिटी का इशू मुझे आज तक पता नहीं चला। एक एप्रिलिया 160 को छोड़ के आज तक इस स्कूटर का जो स्टोरेज सिस्टम है, जो स्पेस इसमें दिया गया है, इसका मुकाबला कोई नहीं कर सकता है। सामने के तरफ दो बिग स्पेस, सीट के नीचे एक बिग स्पेस, इसका फुट बोर्ड जो है, ये फुट बोर्ड भी एक बहुत ही बड़ा सा फुट बोर्ड है, इसमें एक गैस सिलेंडर आराम से जा सकता है। तो स्पेस के मामले में ये जो स्कूटर है ये नंबर वन है। फ्यूल एफिशिएंसी मुझे अभी जो मिल रहा है ये अराउंड 54 से 56 kmpl मुझे मिल रहा है। मैं इसे कई बार टेस्ट करके देख चुका हूँ, टैंक टू टैंक 54 से लेके 56 kmpl मुझे इसका फ्यूल एफिशिएंसी मिल रहा है। अभी आठ सर्विस जो कंपनी से करवाया जाता है, मतलब कि पहले का फ्री सर्विस और बाद में कुछ पेड सर्विस होता है, तो टोटल एट सर्विस कंपनी की तरफ से ऑफर किया जाता है। तो वो पूरा एट सर्विस मैंने कंपनी से करवाया है और उसके बाद मैं घर में इसका ऑयल चेंज वगैरह सब कुछ करता हूँ। मैं लिक्विमोली का एक प्रीमियम इंजन ऑयल यूज़ करता हूँ और बॉश का एक गियर ऑयल यूज़ करता हूँ। तो मैंने जब लिक्विमोली का इंजन ऑयल इसमें डाला और पहली बार राइड के लिए निकला तो मैंने देखा कि जो स्कूटर का कैरेक्टर है ये कैरेक्टर ही बदल गया। तो लिक्विमोली का जो इंजन ऑयल है उसकी बात नहीं है, मैं ये बोल रहा हूँ इसका जो इंजन का ट्रू कैरेक्टर है वो तभी निखर के आता है जब आप इसमें एक प्रॉपर इंजन ऑयल डालते हैं। Suzuki का जो सर्विस सेंटर है वहाँ पे जो इंजन ऑयल डाला जाता है वो तो Suzuki रिकमेंडेड सर्विस वो तो Suzuki रिकमेंडेड ऑयल है, वो तो ठीक है, पर इस इंजन का Suzuki Burgman Street 125 में जो इंजन लगा है, इस इंजन का फुल पोटेंशियल अगर आप जानना चाहते हैं, इसका ट्रू कैरेक्टर अगर आप जानना चाहते हैं, तो इसमें ज़रूर आप प्रीमियम इंजन ऑयल इस्तेमाल कीजिए। जैसे कि मैंने लिक्विड मोली का इस्तेमाल किया और मैंने देखा कि एकदम गाड़ी का कैरेक्टर बदल गया, इंजन का कैरेक्टर बदल गया। मुझे लगता ही नहीं है कि मेरे पैरों के नीचे, मेरे सीट के नीचे एक इंजन चल रहा है। मैं जब इसे चलाता हूँ मुझे लगता ही नहीं है कि मैं इंटरनल कॉम्बशन इंजन लगा हुआ कोई व्हीकल चला रहा हूँ, मुझे लगता है कि मैं साइकिल चला रहा हूँ, इतना स्मूथ हो गया है। तो इसका इंजन का कैरेक्टर जो है ये बहुत ही स्मूथ और रिफाइंड कैरेक्टर है। उसका फुल पोटेंशियल आपको जानने के लिए और इस्तेमाल करने के लिए ज़रूर एक प्रीमियम इंजन ऑयल इस्तेमाल करना है। उसके बाद ही आप इसका रियल कैरेक्टर जान पाएंगे कि ये जो इंजन है ये कितना बेहतरीन इंजन है। जब मैं आपके साथ ये ढाई साल का experience शेयर कर ही रहा हूँ, तब सर्विस सेंटर के बारे में भी कुछ आ, बताना या बोलना चाहिए। Suzuki का जो सर्विस सेंटर है ये बहुत ही बेहतरीन सर्विस सेंटर है। कंपनी का जैसे सर्विस सेंटर होता है वैसा ही है, उनका कुछ अपना लिमिटेशंस होता है, कंपनी का कुछ गाइडलाइंस होते हैं, उनके हिसाब से ही उनको काम करना पड़ता है। अगर किसी को लगता है कि उनको काम नहीं आता है या वो काम नहीं करना चाहता है या वो ओवर बिलिंग करता है, ऐसा कुछ नहीं है। कंपनी का कुछ गाइडलाइन होता है, उसी के दायरे में रह के उनको काम करना पड़ता है, उनको बिल करना पड़ता है। पर हाँ, आप कैसा काम चाहते हैं, क्या चाहते हैं, ना चाहते हैं, ये उनके साथ डिस्कस कीजिए तो वो आपको ज़रूर हेल्प करेंगे। और स्पेयर पार्ट्स अवेलेबिलिटी की कोई भी इशू मुझे आज तक नहीं लगा कि स्पेयर पार्ट्स नहीं है, स्पेयर पार्ट्स आता नहीं है, ऐसा कुछ भी नहीं है। एक स्टिकर के लिए भी ये कंपनी बहुत ही तत्पर है, क्योंकि मेरे एक साइड पैनल का स्टिकर जो है वो घिस गया था, उसे मैं उखाड़ के फेंक दिया था बाद में। तो मैंने उसे जब ऑर्डर किया, वो सिर्फ आठ रुपया का एक स्टिकर है, Suzuki Burgman Street का जो स्ट्रीट स्टिकर होता है ना, वो स्ट्रीट स्टिकर रेयर की तरफ लगा होता है, वो स्टिकर घिस गया था, तो उसको मैंने उखड़ के फेंक दिया। बाद में जब उसे मैंने खरीदने गया तो वो बोला कि हमारे पास अभी नहीं है, आठ रुपया मात्र दाम है, तो आप ऑर्डर हम कर देते हैं, आप आके लेके जाइएगा। तो वो मैंने जब ऑर्डर किया तो वो बोले कि सात दिन के भीतर भीतर आ जाएगा, तो सात दिन के भीतर वो नहीं आया। तो मैंने Suzuki में एक कंप्लेंट डाला, इमीडिएटली वहाँ से फ़ोन आ गया और अगले दिन ही वो आ, भेज दिया गया स्पेशली मेरे लिए दो स्टिकर्स। मैंने एक लिया और बोला कि नहीं एक नहीं चाहिए, एक रख दीजिए। तो वो लोग बोले कि ऐसे बोलने की ज़रूरत नहीं थी, अगले कुछ दिन में आ जाता, आप बोले तो हमारे ऊपर वो लोग चिल्लाए और इमीडिएटली ये हमको भेज दिया। तो Suzuki का जो ये चीज़, ये मैंने पिछले कई बार देखा है, पहले पहले जब मैं ख़रीदा था, हेड का अलाइनमेंट का थोड़ा एक प्रॉब्लम था, उस समय भी देखा, बाद में एक थोड़ा सा कंफ्यूजन हो गया था मुझे, उसके बारे में भी मैं Suzuki से कम्युनिकेट करके देखा। तो ये जो है ना, ये Suzuki के ऊपर से सर्विस सेंटर के ऊपर ये डंडा करते हैं। अगर अगर कस्टमर सेटिस्फेक्शन में कोई भी वन परसेंट या पॉइंट वन परसेंट भी कोई इशू इनको लगता है तो Suzuki से इन सर्विस सेंटर्स के ऊपर डंडा करते हैं। इससे क्या होता है, इससे अल्टीमेटली कस्टमर सर्विस जो है ये बेहतरीन हो जाता है। मैं खुद सोनी इंडिया में काम कर चुका हूँ, छः साढ़े छः साल वहाँ पे काम किया मैंने। तो मुझे पता है अगर कंपनी का डायरेक्ट कंट्रोल होता है सर्विस सेंटर्स के ऊपर और सर्विस पीपल के ऊपर, सर्विस सर्विस नेटवर्क के ऊपर, तब कंपनी का सर्विस क्वालिटी बहुत ही बेहतरीन हो जाता है। क्योंकि जो सर्विस पर्सनल होता है ना, जो सर्विस चेन होता है, उनको ये डर रहता है कि ऊपर से कोई डंडा करेगा। ये बहुत ही बेहतरीन चीज़ मुझे Suzuki का लगा। Suzuki का जो मोटरसाइकिल है, Suzuki का जो व्हीकल है, ये आप आंख मूंद के इसलिए खरीद सकते हैं क्योंकि Suzuki का जो हेड ऑफिस है ये हर एक सिस्टम को मॉनिटर करता रहता है। आपका हर एक चीज़ का वो, आपका हर एक क्वेश्चन का वो आंसर देते हैं, हर एक क्वेरी का वो रिस्पॉन्स देते हैं। ये चीज़ बहुत ही बेहतरीन है और ये चीज़ होना चाहिए। तो मेरे ढाई साल का जो experience Suzuki Burgman Street 125 के साथ रहा वो बहुत ही बेहतरीन रहा। Be it in vehicle quality, be it in service quality, be it in overall experience, मुझे बहुत ही बेहतरीन लगा। तो दोस्तों अभी के लिए बस इतना ही। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक देखते रहिए let's talk with Chandan. नमस्कार।